हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और गाइज मैंने पिछले वीडियो में बताया था कार्बोहाइड्रेट के स्रोत, लेकिन यहां पर आप जानने वाले हैं protein ke srot. तो गाइज यहां पर एक एक चीज को ध्यान से सुनिएगा। यहां पर सबसे पहले आपको दिख रहा है मांस। ओके गाइज, मांस किसी भी चीज का हो सकता है। जो लोग जिस भी चीज का मांस खा रहे होंगे तो मांस में हमारा क्या हो जाएगा, मांस में protein होता है, ठीक है। वो जिस भी चीज़ का मांस खाएंगे उसमें protein होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आगे है अंडा। ओके गाइज, अंडा हो गया, मछली, यकृत, ये सभी के सभी मांस ही हैं। जी हाँ, अंडा, मछली, यकृत, ये क्या है, मांस ही हैं। तो मांस है तो आप आसानी से याद रखिए कि उसमें protein होगा ही होगा। ओके गाइज, आगे है दूध और इसके बाद है बर्फी, मिठाई और दालों। अब दालों में जितने भी दाल होते हैं ना, उन सभी दालों में protein होता ही होता है, ठीक है। और इसके बाद है यहाँ पर मैंने लिखा है चना। तो यार चना का भी दाल हो सकता है, मटर का भी हो सकता है, मूंग का भी हो सकता है, मसूर का भी हो सकता है, उड़द का भी हो सकता है, ठीक है। तो आसानी से याद रखिए कि जितने भी दाल होंगे उनमें क्या होगा, protein होगा। और सोयाबीन हो गया, राजमा, लोभिया आदि, इन सभी चीज़ों में क्या होगा, protein होगा। तो गाइज यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रहे हैं, इन सभी चीज़ों में protein होता है। जिस भी चीज़ में protein होगा, यानी यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रहे हैं, इन सब में protein है, इसलिए इन सभी चीज़ों को कहेंगे protein ke srot. जी हाँ साथियों, आशा करता हूँ कि यह आपको आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और कोई डाउट हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।